एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक जादुई वृक्ष था जिस पर तीन अलग-अलग जादुई फल लगते थे। पहला फल सभी बीमारियों को ठीक करता था, दूसरा फल विद्या में सफलता प्रदान करता था और तीसरा फल हर इच्छा को पूरा करने की क्षमता देता था। गांव वाले इस जादुई वृक्ष की रक्षा करते रहते थे और हर किसी को इससे फायदा होता था। एक दिन गांव का एक युवक इस वृक्ष से तीनों जादुई फलों को प्राप्त करने का इरादा करता है। वह पहले फल को छूकर अपने गांव वालों को स्वस्थ बनाता है। दूसरे फल का उपयोग करके वह शिक्षा में महारत प्राप्त करता है और तीसरे फल से अपने सपनों को पूरा करता है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि संघर्ष, निर्धारण और संगठन से ही हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं।